दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आइए हम लोग पहले एनालिसिस कर लेते हैं आज की अपनी इंट्राडे ट्रेड्स का और देखते हैं आज के जो हमारे दो स्टॉक थे उन्होंने कैसा परफॉर्म किया और उसके बाद देखेंगे कि कल के लिए मैंने किस स्टॉक को चुना है। आज का हमारा पहला स्टॉक भारत फोर्ज का था। इसे बाय करना था 702 पर और शॉर्ट सेल करना था छः सौ तिरानवे पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था छः सौ छियानवे पॉइंट सात पाँच पर और इसने हाई मारा छः सौ अट्ठानवे पॉइंट आठ का। तो दोस्तों, इस तरह से यह स्टॉक अपने बाय वाले पॉइंट पर नहीं पहुंच पाया था, जो कि आपका था 702 का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक में आपको बाय करने का मौका नहीं मिला होगा, लेकिन आपको शॉर्ट सेल करने का मौका अवश्य ही मिला होगा। इस स्टॉक को शॉर्ट सेल करने के लिए बोला था मैंने छः सौ तिरानवे पर और आपका पहला टारगेट छः सौ नवासी का, दूसरा टारगेट 680 का था। और अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस स्टॉक ने आज लो मारा 677.3 का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल साइड के दोनों टारगेट्स को बहुत ही अच्छे से अचीव किया। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों ने इस स्टॉक में अच्छा प्रॉफिट बुक किया होगा। और आज का हमारा दूसरा स्टॉक JSW steel का था। इसे बाय करना था 701 पर और आपका पहला टारगेट 704 का, दूसरा टारगेट 710 का था। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था 702.9 पर और इसने हाई मारा था 710 का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक ने अपने बाय साइड के दोनों टारगेट्स को अचीव किया और इसने लो मारा है छः सौ बानवे पॉइंट दो पाँच का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक में आपको शॉर्ट सेल करने का मौका नहीं मिला होगा, आपको सिर्फ और सिर्फ बाय करने का मौका मिला होगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग देख लेते हैं कि कल के लिए मैंने किस स्टॉक को चुना है। स्टॉक रहेगा हमारा ओरिएंट इलेक्ट्रिक का। आप चाहें तो अपनी इंट्राडे की ट्रेड भी इस स्टॉक में डाल सकते हैं। आप इसे बाय कर सकते हैं 335 पर। पहला टारगेट 337 का, दूसरा टारगेट 341 का। अगर ये गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं 327 पर, पहला टारगेट 325 पर और दूसरा टारगेट 320 पर। और दोस्तों, इस स्टॉक में आपका स्टॉप लॉस रहेगा 5 पॉइंट। तो दोस्तों, अच्छे से ट्रेड डालिए, स्टॉप लॉस को मेंटेन करिए। अगर टारगेट्स अचीव होते जाते हैं तो अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते रहिए। कोशिश करिए दोस्तों सही टाइम पर एंट्री लेने की, यानी कि प्रॉपर ब्रेकआउट मिले तभी आप एंट्री लें, जल्दबाजी मत करें। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। कल आप सभी से फिर मुलाकात होगी इसी समय पर। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।